अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यमी कलेजी की रेसिपी। इसको बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत जल्दी बनके तैयार भी हो जाती है। ये खाने में भी बहुत टेस्टी होती है। चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने कढ़ाई को फ्लेम पर रख दिया है। कढ़ाई हमारा गर्म होने लगा है। यहाँ मैं एक किलो कलेजी बना रही हूँ। मैंने यहाँ सरसों के तेल का यूज़ किया है। आप जो तेल खाते हैं वो यूज़ कर सकते हैं। तेल को अच्छे से हम लोग गर्म कर लेंगे। यहाँ मैंने एक टुकड़ा दालचीनी का ले लिया है, चार पाँच लौंग ले लिया है और दो हरी छोटी इलायची ले ली है। इसको तेल में हम लोग डाल देंगे। अब हम लोग इसके लिए प्याज देख लेते हैं। यहाँ मैंने पाँच मीडियम साइज़ के प्याज ले लिया है, उसको बारीक बारीक मैंने काट के रख लिया है। तेल में अब इसको हम लोग डाल देंगे। अब प्याज को हम लोग अच्छे से फ्राई कर लेंगे। प्याज को गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ फ्राई करना है, बस इसका कलर चेंज होने तक। यहाँ मैंने तीन चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट ले लिया है। थोड़ी देर प्याज को और फ्राई कर लेंगे। जैसा प्याज हमको चाहिए वैसा फ्राई हो गया है। अब इसमें हम लोग अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे और इसको भी हम लोग अच्छे से भून लेंगे। देखिए हमारा अदरक लहसुन का पेस्ट भुना गया है, इसमें से अच्छी सी खुशबू आने लगी है। अब हम इसमें कलेजी ऐड कर देंगे। कलेजी को मैंने गर्म पानी से अच्छे से उबाल कर इसको धो लिया है। कलेजी को इसमें ऐड कर देंगे हम लोग अदरक लहसुन के पेस्ट में। अब हम लोग इसमें अपने मसाले ऐड कर लेंगे। यहाँ मैंने एक चम्मच जीरा पाउडर ऐड कर दिया है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर दिया है, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दिया है, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर ऐड कर दिया है। अब हम लोग इसमें नमक ऐड करेंगे। यहाँ मैंने आधा चम्मच इसमें नमक ऐड कर दिया है। नमक आप अपने जायके के हिसाब से डाल सकते हैं। यहाँ मैंने एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर दिया है। अब हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। यहाँ मैंने एक गिलास पानी ऐड कर दिया है। फ्लेम को हम लोग लो कर देंगे। इसको ढक के गलने तक इसको पकने देंगे।
अब हम लोग इसमें हरी मिर्च ऐड करें। यहाँ मैंने पाँच हरी मिर्च ले ली है, उसको बीच में से इस तरीके से फाड़ लिया है। उसको हम लोग कलेजी में ऐड कर देंगे। कलेजी को बीच बीच में से हम लोग को चम्मच से चलाते हुए बनाना है। हमारा कलेजी देखने में कितना प्यारा लग रहा है और खाने में भी तो खाने में और टेस्टी लगेगा। देखिए कलेजी हमारा लगभग हो चुका है। इसमें हम लोग गरम मसाला ऐड कर देंगे और थोड़ी देर के लिए और हम लोग इसको भून लेंगे। आप एक बार मेरे तरीके से कलेजी बनाना ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि कैसा बना है। देखिए हमारी कलेजी अब अच्छे से बनके तैयार हो चुकी है। अब इसमें हम लोग धनिया की पत्ती ऐड करेंगे और फ्लेम को बंद कर देंगे। चलिए अब मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। अगर आपको मेरी ये कलेजी की रेसिपी पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि हमारा कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। कमेंट ज़रूर करें, मुझे कमेंट पढ़ना बहुत पसंद है। अल्लाह हाफिज़।